तो चलिए शुरुआत करते हैं Heartless City पार्ट फाइव की। आपने देखा था कि शियुन हॉन्की को शूट करने जा रहा होता है, तभी हॉन्की उससे बोल रहा होता है कि अगर तुमने मुझे मार दिया तो फिर कोई भी नहीं जान पाएगा कि तुम एक पुलिस ऑफिसर हो। आज से कुछ साल पहले शियुन एक ड्रग्स का बैग लेकर भाग रहा होता है और उसका पीछा कर रहे होते हैं पुलिस ऑफिसर। भागते भागते शियुन मेन रोड पर पहुंच जाता है। फिर वहां पर उसके पास में एक कार आती है और वो कार के साथ ही भाग रहा होता है। फिर वो डोर को ओपन करने की कोशिश करता है लेकिन डोर नहीं ओपन होता है। उस कार को सफारी ड्राइव कर रहा होता है तो फिर शियुन उससे डोर खोलने को बोलता है लेकिन वो मना करता है और कहता है कि तुम पहले बैग अंदर फेंको। बैग कार के अंदर फेंकने के बाद भी सफारी डोर ओपन नहीं करता और वो शियुन को वहीं पर छोड़कर चला जाता है। फिर वहाँ पर ऑफिसर पहुँच जाते हैं और वो शियुन को अरेस्ट करके होंकी के पास लेकर जाते हैं। होंकी बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है। फिर वो शियुन का कॉलर पकड़ता है और उसे बोल रहा होता है कि तुम कब तक ये काम करते रहोगे, कब तक तुम उन लोगों के लिए काम करोगे जिन्होंने तुम्हारी मॉम को मारा है। ये सुनते ही शियुन सरप्राइज होता है और पूछ रहा होता है कि तुम क्या बोल रहे हो। फिर होंकी शियुन को बता रहा होता है कि तुम्हारी मॉम की मौत की वजह कैंसर नहीं था बल्कि ड्रग का ओवरडोज था और जो पर्सन तुम्हारी मॉम को ड्रग सप्लाई करता था वो था सफारी। और तुम्हें भी रियलाइज़ होना चाहिए जो तुम ड्रग्स डिलीवर कर रहे हो उसकी वजह से तुम्हारी मॉम की तरह और भी लोग क्रिएट हो रहे हैं। शियुन थोड़ा घबरा जाता है और पूछ रहा होता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए। कुछ महीने बाद होंकी शियुन को पुलिस एकेडमी में एंट्रेंस का एग्जाम दिलाता है। शियुन एग्जाम पास कर लेता है लेकिन होंकी उसे एडमिशन नहीं लेने देता अकेडमी में और वो उसे बोल रहा होता है कि तुम्हें मेरे लिए काम करना होगा एज अंडरकवर एजेंट। शियुन उसकी बात मान जाता है और वो किसी छोटे मोटे क्राइम में जेल के अंदर जाता है। वहाँ पर वो हाली बट के करीब पहुँचने की कोशिश करता है और वहीं पर उसकी मुलाकात होती है उसके फ्रेंड युनसू से। अब प्रेजेंट टाइम की बात करते हैं। होंकी शियुन से कह रहा होता है कि तुम्हें किसी तरीके से सफारी को पकड़ना होगा, तभी तुम जितने भी एलिगेशन तुम पे लगे हैं उन सबको क्लियर कर पाओगे। ये सुनने के बाद शियुन अपनी राइफल नीचे रखता है और वो होंकी के पास चला जाता है। होंकी शियुन से कह रहा होता है कि पूरी पुलिस फोर्स तुम्हारे पीछे लगी है, इस वजह से मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता हूँ। तभी शियुन अपनी पॉकेट में से एक बुलेट निकालता है राइफल की और होंकी को बता रहा होता है जिसने क्योंगमी को मारा है उसने मुझे मारने की कोशिश की थी और जिस बुलेट का इस्तेमाल हुआ है ये राइफल अक्सर ऑफिसर के पास होती है। कोई है पुलिस ऑफिसर जो कि उन लोगों का साथ दे रहा है और तुम्हें उसी पर्सन को ढूंढना है। ये कहकर शियुन वहाँ से चला जाता है और कुछ देर बाद वो अपने उसी सीक्रेट ऑफिस में बैठा होता है और अपने पुलिस आईडी की ओर देख रहा होता है। उसने अपने ऑफिस में दो मॉनिटर लगा रखे होते हैं जो कि बाहर के कैमरे की रिकॉर्डिंग दिखा रहे होते हैं। तभी वो देखता है कि उससे मिलने के लिए वहाँ पर युनसू आया होता है। फिर वो सारे सामान को वहाँ से हटा देता है। युनसू अंदर पहुँचता है और वो शियुन के साथ ड्रिंक कर रहा होता है। युनसू शियुन से कह रहा होता है कि जितने भी होलसेलर हैं वो और भी ज़्यादा ड्रग्स मांग रहे हैं, अब तुम इसका क्या करोगे? करीबन आठ साल तक तुमने स्केल की हेल्प की है, क्या तुम उसकी सीट नहीं लोगे? शियुन बोल रहा होता है कि ये सब स्टार्ट करने से पहले मुझे जिनसुक को जेल से बाहर निकालना होगा। युनसू हंसने लग जाता है और वो बोल रहा होता है कि इस सिचुएशन में भी तुम जिनसुक को बाहर निकालना चाहते हो। फिर शियुन युनसू की ओर देखता है और उससे बोल रहा होता है कि अगर तुम्हें बिजनेस छोड़ना है तो फिर तुम छोड़ सकते हो, क्योंकि मुझे नहीं पता आगे क्या होगा। अगर मुझे कुछ हो जाता है तो फिर तुम्हें मेरे करीब नहीं आना है।
दूसरी ओर यंगमैन अपने ऑफिस में होता है, तभी वहाँ पर वो ऑफिसर आता है जिससे कि उसकी फाइट हुई होती है और उसका नाम होता है डूहुन। डूहुन अपना रेजिग्नेशन लेटर उसके सामने रख देता है। यंगमैन बोल रहा होता है कि तुम्हें पर्सनल मैटर को इसमें इन्वॉल्व नहीं करना चाहिए और मैं ये एक्सेप्ट नहीं कर सकता हूँ। मुझे तुम्हारी ज़रूरत है कि तुम मेरी हेल्प करो डॉक्टर के बेटे को पकड़ने में। डूहुन पूछ रहा होता है, क्या तुम्हें वाकई में यकीन है कि डॉक्टर के बेटे ने क्योंगमी को मारा है? क्योंकि जो भी लोग हमें वहाँ पर मिले उन सबने बोला था कि डॉक्टर का बेटा सेकंड फ्लोर पर था और जिस पर्सन ने क्योंगमी को गोली मारी है वो बाहर दूसरी बिल्डिंग में था। योंगमिन कह रहा होता है कि हम किसी को बिलीव नहीं कर सकते क्योंकि किसी ने भी डॉक्टर के बेटे को नहीं देखा है। भले ही डॉक्टर के बेटे ने क्योंगमी को नहीं मारा हो, क्या पता ये उसने ऑर्डर दिया हो। इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, हमें उसे पकड़ना ही होगा। अगले दिन क्योंगमी की सिस्टर सोमिन जेल में होती है तो फिर वहाँ पर जो जेलर होती है वो उसे अपने ऑफिस में बुलाती है। वो जेलर सोमिन को एक सीक्रेट रूम में भेजती है और वहाँ पर वो अपने पुलिस एकेडमी की पढ़ाई करने लग जाती है। सोमिन एक नोट तैयार करती है और वो बाहर बैठकर पढ़ रही होती है। तभी वहाँ पर उसकी एक सेलमेट पहुँच जाती है जिसका नाम होता है पार्क यूने। फिर वो उसे अपने साथ अंदर लेकर जाती है वॉशरूम की ओर। जब पार्क यूने वॉशरूम का डोर ओपन करने जा रही होती है तभी वो अपने पॉकेट में से एक बोन निकालती है। उसी टाइम सोमिन वो बोन छीनती है और वॉशरूम के अंदर पार्क यूने को ले जाकर उसकी गर्दन पर बोन रख देती है। फिर वो देखती है कि वहाँ पर जिनसू के साथ में और दूसरे सेलमेट होते हैं जो कि चिकन खा रहे होते हैं। ये देखकर सोमिन पार्क यूने को छोड़ देती है। फिर पार्क यूने अपना हाथ आगे बढ़ाती है हैंडशेक करने के लिए। जैसे ही सोमिन हैंडशेक करने जा रही होती है तभी पार्क यूने उसे बुरी तरीके से पीटना स्टार्ट कर देती है। जिनसुक पार्क यूने को सोमिन को छोड़ने के लिए कहती है और वो उसे छोड़ देती है। फिर वो सोमिन के पास जाती है और उसे एक चिकन की बोन देती है। योंगमिन अपने ऑफिस में बैठा होता है और वहाँ पर वो इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स देख रहा होता है। फिर वो रिपोर्ट में देखता है कि डॉक्टर के बेटे की एक डील होती है फ्लोरा होटल में, लेकिन उसमें एग्जैक्ट टाइमिंग गलत लिखी होती है। तभी शिउन बाहर विंडो के पास जाता है और अपने एक ऑफिसर की ओर देखता है और उसे बुलाकर कुछ कहता है। उस ऑफिसर का नाम होता है बांग जांग। बांग जांग अंदर ऑफिस में जाता है जहाँ पर एक दूसरी टीम बैठी होती है और उनमें से एक ऑफिसर को बुलाकर लाता है जिसने कि ये रिपोर्ट तैयार की होती है। वो ऑफिसर यंगमिन से मिलने के लिए उसके ऑफिस में चली जाती है। उसके जाने के बाद बांग जांग उसके फ़ोन में एक ट्रैकर लगा देता है। ऑफिसर जैसी ऑफिस में पहुंचती है तो फिर यंगमिन उससे बोल रहा होता है कि रिपोर्ट में कुछ गड़बड़ है, तुम्हें एक और बार चेक करना चाहिए रिपोर्ट, इसमें टाइमिंग ठीक नहीं है। योंगमिन ऑफिसर को रिपोर्ट देता है और वहाँ से भेज देता है। वो ऑफिसर घबरा जाती है। फिर वो अपने ऑफिस में जाकर रिपोर्ट रखती है और फ़ोन लेकर कहीं चली जाती है बात करने के लिए। इसके बाद वो एक पर्सन को कॉल करती है, उससे बोल रही होती है मुझे लगता है कि योंगमिन को भी पता चल गया है, और वो पर्सन होता है पुलिस कमिश्नर कांग मिन सॉप। योंगमिन भी अपने ऑफिस में बैठकर उन दोनों की सारी बातें सुन रहा होता है। अगले दिन जेल में जिनसू को एक हेयर स्टाइलिस्ट की जरूरत होती है। फिर सोमिन जिनसुक के पास जाती है और उसके बालों को ठीक करती है। ये सब देखकर जिनसुक बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है। तभी उनके सेल में एक ऑफिसर आती है और उनसे बोल रही होती है कि पार्क यूने से कोई मिलने के लिए आया है।
फिर पार्क यूने बाहर जाते है उस पर्सन से मिलने के लिए और वो पर्सन होता है युनसू। युनसू बोल रहा होता है कि तुम काम को कब पूरा करोगी? यून उससे बोल रही होती है कि मैं सही मोमेंट का वेट कर रही हूँ। युनसू गुस्से में कह रहा होता है कि तुमने इतना सारा पैसा ले लिया, क्या तुम वाकई में ज़िंदा रहना चाहती हो या फिर नहीं? पार्क यूने बोल रही होती है कि मैं आज रात को काम कंप्लीट कर दूंगी। फिर वो अपने सेल में चली जाती है। रात को जितने भी सेलमेट होते हैं वो सारे सोने की तैयारी कर रहे होते हैं। तभी यूने एक जगह पर जाती है और सोमिन उसकी ओर देख रही होती है। कुछ ही देर बाद वो सारे सो जाते हैं। अचानक से रात को सोमिन की आंखें खुलती है और वो देखती है कि यूने के हाथ में एक नाइफ होता है और वो जिनसुक को मारने जा रही होती है। तभी सोमिन यूने के पास जाती है और उसे जिनसुक से दूर कर देती है। इसके बाद उन दोनों की फाइट स्टार्ट हो जाती है। जिनसुक भी जाग जाती है और वो समझ गई होती है कि यूने उसे मारना चाहती है। फिर जिनसुक सोमिन को यूने से दूर करती है। फिर वो यूने के हाथ को अपने पैर से मसल देती है। मसलने के बाद जिनसुक वो नाइफ लेती है और उसके फेस के पास रखकर बोल रही होती है कि आजकल बहुत सारी प्लास्टिक सर्जरी होने लगी है, क्या मैं तुम्हारी प्लास्टिक सर्जरी कर दूं? फिर ये कहकर वो उसकी आंख पे नाइफ मारने जा रही होती है। तभी दूसरी सेलमेट उड़ जाती है और वो शोर मचाने लग जाती है। जिनसुक अपनी नाइफ फेंकती है और वो सोमिन से कहती है कि तुम उसको पकड़ो। सोमिन वो नाइफ रख लेती है। फिर वहाँ पर वो ऑफिसर पहुँच जाता है देखने के लिए कि ये शोर कौन मचा रहा है। ऑफिसर लाइट ऑन करने के लिए कहता है और जैसे ही लाइट ऑन होती है वो देखता है कि सारे सेलमेट एक जगह पर बैठे हुए होते हैं चुपचाप। जिनसुक किसी तरीके से कोई बहाना बनाती है और ऑफिसर को वहाँ से भेज देती है। ऑफिसर के जाने के बाद पार्क यूने सोमिन से फाइट करना स्टार्ट कर देती है और अपने बचाव के लिए सोमिन उसकी गर्दन पर वो नाइफ मार देती है। इधर युनसु डिटेक्टिव डूहुन के साथ ड्रिंक कर रहा होता है। डूहुन उससे गुस्से में कह रहा होता है, तुम्हें पता है ना कि डॉक्टर का बेटा कौन है? ये कहकर वो गुस्से में उसका कॉलर पकड़ लेता है। फिर युनसु से बोलता है, क्या तुम्हें अपना हाथ सही सलामत चाहिए या फिर नहीं? वैसे मुझे नहीं पता कि डॉक्टर का बेटा कौन है, लेकिन तुम्हें दो बात याद रखनी है मेरे फ्रेंड। पहली ये कि मैं तुम्हारी वजह से अपने स्कूल में चोरी के इल्ज़ाम में एक्सपेल्ड हो गया था, और दूसरी ये कि तुम्हारी मॉम की सर्जरी और बहन की शादी के लिए पैसे मैंने ही दिए थे। तुमने ही रोकर गिड़गिड़ाकर मुझसे वो पैसे मांगे थे। अगर तुम ये बात समझते हो तो फिर ड्रिंक करना बंद करो और वापस अपनी जॉब पर चले जाओ। अगले दिन शियुन किसी तरीके से टूथ की लोकेशन का पता लगा लेता है। फिर वो अपने एक पर्सन ओगी चुल के साथ वहाँ पर पहुँच जाता है जिस होटल में वो होता है। टूथ उन दोनों को देखकर चौंक जाता है। फिर वो अपने गैंग मेंबर्स को वहाँ पर बुलाता है। शियुन उन गैंग मेंबर्स को पीटता है और उसके बाद वो टूथ को पीटना स्टार्ट कर देता है। सबसे पहले वो टूथ का एक हाथ तोड़ देता है। उससे पूछ रहा होता है कि तुमने किसके कहने पे जिनसु को अप्रोच किया था। टूथ घबराया था और वो बोल रहा होता है कि मुझे ये सब नांगमान ने कहा था करने को। दूसरी ओर सफारी, नांगमान, युनसु मैथकिम से मिलने के लिए जाते हैं। सफारी मैथकिम से पूछ रहा होता है कि उस दिन क्या हुआ था। मैथकिम उसे बता रहा होता है कि मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता क्योंकि मैं वहाँ से भाग गया था। उस ऑफिसर ने अपनी गन पॉइंट कर रखी थी डॉक्टर के बेटे के ऊपर। इसके बाद मुझे नहीं पता क्या हुआ। सफारी बोल रहा होता है इसका मतलब है कि डॉक्टर के बेटे ने ही उस ऑफिसर को मारा है। मैथकिम शौक में होता है और बोल रहा होता है क्या वो इतना पावरफुल है कि वो एक कॉप को भी मार सकता है। इसके बाद सफारी टूथ को कॉल करता है लेकिन उसका कॉल पिक करता है डॉक्टर का बेटा यानी कि शियुन। सफारी समझ जाता है कि वो कॉल शियुन ने पिक किया। फिर शियुन उससे बोल रहा होता है कि तुम मेरा वेट करना, मैं जल्दी तुमसे मिलूंगा। सफारी कह रहा होता है कि अभी टाइम नहीं हुआ है मिलने का और ये कहकर वो कॉल कट कर देता है। फिर सफारी कमिश्नर मिनसब को कॉल करता है, उसे टूथ का नंबर देकर बोल रहा होता है कि तुम इसकी लोकेशन का पता लगाओ।
इधर शिउन टूथ से बोल रहा होता है कि तुम्हें अपने आप को सरेंडर करना होगा पुलिस ऑफिसर को। ये कहकर वो बाहर जाता है और वो डायरेक्टर होंकी को कॉल कर देता है। होंकी योंगमिन से मिलने के लिए जाता है और उसे बता रहे होते हैं कि मुझे टूथ की लोकेशन का पता लग गया और तुम्हें वहाँ पर जाना है। योंगमिन कह रहा होता है कि मैं वहाँ पर जाऊँगा, लेकिन मैं टीम अपने हिसाब से ही बनाऊँगा। मुझे एक और बात बतानी है कि जो हमारे बीच में डिटेक्टिव सू है वो किसी को इन्फॉर्मेशन भेज रही है। डायरेक्टर होंकी कुछ भी नहीं कहते, वो बाहर जाकर शिन को कॉल करते उसे बता रहे होते हैं कि एक घंटे के अंदर योंगमिन वहाँ पर पहुँच जाएगा जहाँ पर टूथ है। योंगमिन अपने ऑफिस में अपनी टीम को तैयार करता है और उनमें शामिल करता है डिटेक्टिव सू को और उससे बोल रहा होता है कि वहाँ पर पहुंचकर तुम्हें टूथ को सर्च भी करना होगा। वो सारे रेडी होकर वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद वहाँ पर कमिश्नर कांग मिन सब पहुँच जाता है। कमिश्नर बचे हुए ऑफिसर से पूछ रहा होता है कि योंगमिन कहाँ पर गया और वो उसे बता रहे होते हैं कि वो सारे टूथ को पकड़ने के लिए गए हैं। फिर कमिश्नर दूसरे रूम में जाता है और वहाँ पर वो सफारी कॉल करके पूछ रहा होता है, क्या तुम टूथ को जानते हो? वो अपने आप को सरेंडर कर रहा है पुलिस ऑफिसर को। सफारी कॉल कर करता है और वो युनसु से बोल रहा होता है, लगता है कि टूथ अपना मुंह बंद नहीं करेगा। वाकई में डॉक्टर का बेटा अब काफ़ी बड़ा हो गया है। फिर वो मैथकिम की ओर देखकर बोलता है कि हमें अपने चाकू की धार को तेज़ करना होगा। शिउन का जो सबॉर्डिनेट होता है गीचुल, वो टूथ को उसी बिल्डिंग में बांध देता है जहां पर क्योंगमी की मौत हुई होती है। उसे बांधने के बाद वो वहां से चला जाता है और शिउन बिल्डिंग के बाहर खड़ा होता है एक जगह पर। कुछ ही देर बाद योंगमिन वहां पर अकेला पहुंच जाता है, लेकिन उसके साथ में टीम आई होती है जो कि बाहर जंगलों में छुपी हुई होती है। योंगमिन अंदर जाता है, सबसे पहले टूथ के पास जाकर उसे एक पंच मारता है ताकि वो बेहोश हो जाए। बेहोश हो जाने के बाद वो राइफल लेकर दूसरी बिल्डिंग में पहुंच जाता है और वहां से अपना निशाना लगा रहा होता है टूथ पर। कमिश्नर कांग उसे कॉल कर रहा होता है, लेकिन वो उसका कॉल पिक नहीं करता है। ऑफिसर बांग जांग बिल्डिंग के बाहर होते हैं, वो डिटेक्टिव सू को अंदर भेजते हैं ताकि वो टूथ की तलाशी ले सके। डिटेक्टिव सू जैसे अंदर जाकर टूथ को देखती है तो फिर सरप्राइज हो जाती है, क्योंकि योंगमिन ने उसे यहाँ पर आने से पहले बताया होता है कि टूथ एक वुमन है। डिटेक्टिव सू वहाँ से जा रही होती है और उसने अपने कान में ईयरफोन लगाया होता है। तभी योंगमिन उससे बोलता है कि तुम वहाँ से कहीं मत जाना, नहीं तो मैं तुम्हें शूट कर दूंगा। तुमने रिपोर्ट में सही टाइमिंग नहीं लिखी थी, ये तुम्हें किसने करने को कहा था? डिटेक्टिव सू बोल रही होती है कि मुझे कुछ भी नहीं पता। तभी योंगमिन उसके पैर पे शूट कर देता है। डिटेक्टिव सू रोने लग जाती है और बोल रही होती है कि प्लीज़ तुम मुझे छोड़ दो। योंगमिन बोल रहा होता है कि सबसे पहले तुम उस पर्सन को कॉल करो जिसने कि तुम्हें ये ऑर्डर दिया था। डिटेक्टिव सू अपना फ़ोन निकालती है और कॉल करने जा रही होती है। तभी वहाँ पर मैथकिम अपने कुछ गैंग मेंबर्स के साथ वहाँ पर पहुँच जाता है। मैथकिम डिटेक्टिव सू को पकड़ लेता है, फिर वो सफारी को कॉल करता है पूछने के लिए कि इसका क्या करना है। सफारी उसे मारने के लिए बोल देता है। जैसे ही उसे मारने जा रहा होता है तभी योंगमिन सफारी पे शूट कर देता है। मैथकिम के पैर पर गोली लग जाती है और वो किसी तरीके से भागने की कोशिश कर रहा होता है। वो रेंग रेंग कर बाहर की ओर जाता है दूसरी साइड से। फिर योंगमिन भी अपनी टीम को ऑर्डर देता है कि वो सारे अंदर पहुंच जाएं बिल्डिंग के। टीम मेंबर अंदर पहुंचते हैं, वो देखते हैं कि गैंग मेंबर वहां से भाग रहे होते हैं। फिर वो सारे उनको अरेस्ट कर लेते हैं। अरेस्ट करने के बाद जब वो बाहर चले जाते हैं तब वहां पर युनसू पहुंच जाती है और वो टूथ को मार देती है। टूथ रेंग कर बाहर पहुंचता है और वहां पर खड़ा होता है शियुन। शियुन उसे पकड़ता है और घसीट कर एक जगह पर लेकर जाता है। योंगमिन उस बिल्डिंग में पहुंच जाता है। सबसे पहले डिटेक्टिव सू को हथकड़ी लगाता है और एक विंडो में बांधकर चला जाता है।
फिर वो टूथ के पास जाता है और वो देखता है कि उसकी मौत हो गई होती है। इसके बाद वो मैथकिम को ढूंढ रहा होता है, तभी उसे दूसरी ओर वहाँ पर खून के निशान मिलते हैं। वो उनका पीछा करते हुए बाहर की ओर जाता है। फिर वहाँ पर बारिश स्टार्ट होती है और उसे एक जगह पर मैथकिम की बॉडी मिल जाती है। वो मैथकिम के पास जाकर पूछ रहा होता है कि तुम्हें यहाँ पर कौन लाया है। मैथकिम कहता है डॉक्टर का बेटा। योंगमिन भाग कर बाहर की ओर जाता है और वहाँ पर उसे एक पर्सन ज़्यादा वो दिखाई दिख रहा होता है। फिर वो गन पॉइंट कर उससे बोलता है कि तुम वहीं पर रुक जाओ। वो पर्सन होता है शियुन। शियुन वहीं पर रुक जाता है। फिर योंगमिन उससे पूछ रहा होता है क्या तुम डॉक्टर के बेटे हो? तो दोस्तों यहीं ख़त्म होता है ये पार्ट।